अच्छा, एक एक्स्ट्रा रेट और है जिसको हम बोलते हैं इनिशियल रेट। क्या बोलते हैं, यहां पर नीचे लिख रहा हूं इनिशियल रेट, ठीक है। इनिशियल रेट का क्या मतलब हुआ जरा चेक करो। इनिशियल मतलब जब केमिकल रिएक्शन शुरू ही हुआ है तब रेट क्या होगी। सबको समझ में आ गया? मतलब इनिशियल रेट का सेंस हुआ टाइम टी इक्वल्स टू जीरो पर रेट, ठीक है। मैं दोबारा लिख देता हूं, rate at time t equals to zero, उस पर रेट क्या होगी। अच्छा, रेट को जब टी इक्वल्स टू जीरो पर पूछा है, जरा चेक करो, तो ये क्या हो गया, इंस्टेंटेनियस टाइम पर पूछ रहा है। इसका मतलब जरा चेक करो, आपको डीसी बाई dt का वैल्यू कब निकालना है, when time t equals to zero. बहुत इंपॉर्टेंट है, t इक्वल्स टू जीरो पर डीसी बाई dt का वैल्यू ही क्या कहलाता है, इनिशियल रेट। मैं आपको एक क्वेश्चन कराऊंगा जिससे ज्यादा समझ में आएगा। अब कई बच्चे सोचेंगे, सोचेंगे कि टी इक्वल्स टू जीरो पर, यस, आप एक बात जरा सोचो, जब आप बाइक शुरू ही करने वाले हो तो इस इंस्टेंट पे, या जब आप रेसिंग कर रहे होते हो तो उस टाइम पे आपके क्या होते हैं, इनिशियल कुछ ना कुछ तो रेट होगी जिससे आप दौड़ना शुरू करोगे, बस वही रेट पूछ रहा है। अगर कुछ रेट हुई नहीं तो आप दौड़ पाओगे नहीं। आपने बाइक ही स्टार्ट नहीं की है तो दौड़ पाओगे नहीं। आपने बाइक स्टार्ट की है, बिल्कुल आप स्टार्ट करने वाले हो, आपने कभी वह रेसिंग देखी हो तो वो यूं करते रहते हैं, रेस करते रहते हैं, लेकिन वो ब्रेक को साथ में दबा के रखते हैं, जैसे गाड़ी आगे नहीं जा रही है। सबको सम-, समझ में आ गया? अगर उसने यहां से ब्रेक से पांव हटा लिया तो वो गाड़ी दौड़ने लगेगी। वो बस वही रेट पूछ रहा है कि टी इक्वल्स टू जीरो पर रेट बताइए। अगर टी इक्वल्स टू जीरो पे रेट है ही नहीं, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन है ही नहीं, तो क्या केमिकल रिएक्शन हो पाएगी? नहीं हो पाएगी। मैं इसको एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं, लेकिन तीन तरह से रेट को रिप्रेजेंट करते हैं, जरा ध्यान से इसको चेक कर लो। एवरेज रेट जिसमें टाइम इंटरवल फाइनाइट होता है, इंस्टेंटेनियस रेट जिसमें टाइम इंटरवल टेन टू जीरो होता है। क्लियर हो गया? उस केस में हम कुछ नहीं करते, डेल्टा की जगह डी का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आ गया? Time interval is very small, in fact ten to zero, तो उसके लिए हम लोग डीसी बाई dt इस्तेमाल करते हैं बजाय डेल्टा के, और ये आपको ज्यादातर यही दिखेगा, ठीक है। और तीसरा रेट होता है इनिशियल रेट। इनिशियल मतलब जब केमिकल रिएक्शन शुरू हो रही है, यानी कि टाइम टी इक्वल्स टू जीरो है, ठीक है, उस केस में इनिशियली रेट क्या है, चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन क्या है, मतलब dc by dt when t equals to zero, इसको हम लोग कंप्लीटली क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं इनिशियल रेट। मैं आपको एक क्वेश्चन के तौर पे इनिशियल रेट को समझाऊंगा, क्लियर होता है सब लोगों को? टिल देन आप ये चीज जो आपको यहां पर लिखी है उसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसको कॉपी के अंदर लिख लो फटाफट से, ले लीजिए। सो, चलिए गाइज इनिशियल रेट को एक क्वेश्चन के तौर पे समझते हैं जिससे और ज्यादा आसान हो जाएगा, बड़े ध्यान से उसको देखिएगा, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत सिंपल होते हैं, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये पूछता है आपसे, लिखिए अ रिएक्टेंट्स, अ रिएक्टेंट्स, ठीक है, इसका मतलब होता है एक रिएक्टेंट का, ठीक है, a reactants concentration, concentration with respect to time, ठीक है, concentration with respect to time is given as, is given as, ध्यान से देखिएगा, C is equals to, is given as, C is equals to 5 plus 30t minus 2t square. एक किसी रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन और टाइम के बीच का रिलेशन दिया हुआ है कि कॉन्सेंट्रेशन और टाइम में ये रिलेशन है। क्लियर होता है सब लोगों को? तो आपसे क्या पूछता है, कहता है then find out, then find out initial, initial rate. ठीक है, आपसे पूछा कि आप पता करो कि उस पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन का इनिशियल रेट क्या होगा। अब इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए डिफरेंशिएशन के एक दो छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं, मैं आपको क्लियर करता हूं। बायो वालों को स्पेशली, मैथ वालों को आते होंगे, डिफरेंशिएशन उन्हें मैथ में पढ़ा दिया जाता है। बायो वालों के लिए देखिए डिफरेंशिएशन आपको पूरा नहीं पढ़ना है, आपको डिफरेंशिएशन के दो तीन फॉर्मूले जो देखने पड़ेंगे, क्योंकि आगे हम लोग जीरो ऑर्डर फर्स्ट ऑर्डर जब पढ़ेंगे तो आपको वो फॉर्मूले काम देंगे। ठीक है, तो मैं वहां साइड में लिख देता हूं। ठीक है, और बहुत ही सिंपल होते हैं, ध्यान से उसको चेक करिएगा। एक तो differentiation d with respect to, मान लो कि यहां पर तो टाइम है तो टाइम टी ही लिख देता हूं। देखिए differentiation with respect to time, d by d t का मतलब होता है differentiation with respect to time, और ऊपर अगर लिखा है t raise to power n, देखिए किसका करना है आपको, t raise to power n का differentiation with respect to time ही करना है, तो उसका फॉर्मूला होता है बहुत simple, that is n t raise to power n minus one. शुरू में दिक्कत आएगी लेकिन कुछ है नहीं उसमें। Differentiation with respect to time, t raise to power n लिखा है, t raise to power n का डिफरेंशिएशन करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो उसका फॉर्मूला होता है n t n minus one. बहुत सिंपल है, ये तो पहला फॉर्मूला हो गया। ठीक है, शुरू में देखिए एक बात ध्यान रखिए, कुछ चीज नहीं होती तो दो तरह के एटीट्यूड है, ये तो मुझसे नहीं होने वाला, और दूसरा एटीट्यूड है ये क्या चीज है जो मुझसे नहीं हो सकती। तो सेकंड वाला एटीट्यूड रखोगे तो छोटी मोटी चीजें वैसे ही क्लियर हो जाएंगी, और ये चीजें ध्यान रहेंगी तभी आपको Chemical Kinetics में क्या होगा, सक्सेसफुल आप हो पाओगे। और आप याद रखो फिजिकल जो करके जाएगा बायो वाला वो बहुत फायदे में रहेगा, क्योंकि फिजिकल ज्यादातर बच्चे छोड़ के जाते हैं। दूसरा सिंपल सी चीज आपको बताता हूं, differentiation of any constant with respect to time, d k by d t, differentiation of any constant with respect to time is always zero. अब ये क्यों? क्योंकि कांस्टेंट कभी टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होता ही नहीं, तो उसकी डिफरेंशिएशन यानी कि चेंज क्या होगी, जीरो। बस ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो चलो इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। हमको क्या दिया गया, आपको सी और टी के बीच का रिलेशन दे दिया गया और आपसे पूछा गया कि इनिशियल रेट बताओ। अच्छा, इनिशियल रेट क्या होती है, अभी आप फॉर्मूला पढ़ के आए हो कि जो इनिशियल रेट होती है उसको किस तरह से लिखा जाता है, that is very simple, D C by D T. ठीक है, ये तो हो गया change in concentration with respect to time, minute time, but initial rate कब कहलाएगी, जब टाइम टी इक्वल्स टू क्या होगा, जीरो। इस चीज को समझें, टी इक्वल्स टू जीरो पर जो भी कॉन्सेंट्रेशन में चेंज आ रहा है उसको इनिशियल रेट बोलते हैं।
जबकि इंस्टेंटेनियस रेट में delta t tend to zero होता है। तो इन दोनों में ध्यान रखिएगा, इंस्टेंटेनियस मतलब किसी भी इंस्टेंट पे और इनिशियल रेट मतलब इसी टाइम पर बतानी है आपको। टाइम टी इक्वल्स टू जीरो मतलब एट स्टार्टिंग। इनिशियल रेट का मतलब होता है एट स्टार्टिंग क्या रेट है, एट स्टार्टिंग क्या रेट है, समझ में आ गया, वो आपको ध्यान रखना है। ये सवाल पूछा है तो सबसे पहले आपको डीसी बाई डीटी का वैल्यू निकालना है। जरा चेक कीजिए, d by D T of C, what is C? C का मतलब होता है दैट इज वो सामने ऊपर लिखा हुआ, सी की वैल्यू ये रही five plus thirty t minus two t square, सही है। यानी कि इस पूरे फैक्टर का आपको क्या करना है, डिफरेंशिएशन। और डिफरेंशिएशन की खास बात होती है कि सारे फैक्टर अलग-अलग हो सकते हैं, यानी कि इसको हम लोग यूं भी लिख सकते हैं, मैं नीचे लिख देता हूं, देखिए जरा ध्यान से। यानी कि आपको d बाई डी टी किस किस का निकालना है, एक तो फाइव का, समझ में आ गया, plus d by D T आपको किसका निकालना है, थर्टी टी का। मैं यहां राउंड अप कर देता हूं, देखिए एक तो फाइव का निकालना है, एक थर्टी टी का निकालना है, माइनस का साइन ये रहा और ये d बाई डी टी अंदर चला गया। d बाई डी टी आपको किसका निकालना है, टू टी स्क्वायर का। ये वैल्यूज निकालनी है। अब जरा देखो भाई, d by D T of a constant is always a zero, तो ये वैल्यू तो कितनी हो गई, जीरो। वो देखिए सामने लिखा है, किसी भी कांस्टेंट का वेरिएशन टाइम के रिस्पेक्ट में होता ही नहीं, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, जीरो। अब आपको सिर्फ ये थर्टी टी की कैलकुलेशन करनी है टी के रिस्पेक्ट में और टू टी स्क्वायर की करनी है, जिसमें थर्टी तो कांस्टेंट है, टू भी कांस्टेंट है, तो बाहर आ जाएगा। तो फाइनली यहां से आंसर कितना आ रहा है, ये तो हो गया जीरो प्लस ये हो गया थर्टी। अब थर्टी तो तुमने बाहर ले लिया, यहां पर क्या लिखा है, D T by D T, सही है, ये टी का टी के रिस्पेक्ट में तो वन होता है, वो देख लो वहां पर रख के देख लो, ऊपर टी टू द पावर कितनी है, वन, तो आप करके देख लो, उसे मालूम पड़ जाएगा आपको। वही फॉर्मूला लगाना है सेम, एन की वैल्यू वन है। इस केस में आप टू को बाहर निकालो और यहां पर क्या करना है, d by D T of t square. सबको समझ में आ गया? तो मैं इसके आंसर जो है वो साइड में लिख रहा हूं इस तरफ। तो इसको सोल्व करना है तो क्या वैल्यू आएगी, तो यहां पर सबसे पहले तो dc बाई डी टी की वैल्यू ही हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये तो हो गया बच्चों जीरो, ये हो गया थर्टी, ठीक है, सो दिस इज थर्टी। क्लियर है सब लोगों को? dt बाई डी टी खुद से सोचो, dt बाई डी टी आपस में कैंसिल हो गया तो वन ही आएगा ना, पहली बात तो सिंपल है, तो वन हो गया तो थर्टी आंसर आ रहा है। माइनस यहां पर लगाओ टू, ये टू रख दिया एज इट इज। अब टी स्क्वायर का टी के रिस्पेक्ट में क्या करना है, डिफरेंशिएशन, तो वो फॉर्मूला लगाओ, क्या होगा, यहां पर एन की वैल्यू कितनी है टू, खुद से रख के देखो तो कितना आएगा, इंटू आएगा टू टी, करके देखो। यहां पर मैं आपसे बोल रहा हूं कि d of d t t square पर ये फॉर्मूला लगाओ तो कितना होगा, एन की वैल्यू अब दो है, यानी कि n t raise to power n minus one, n की वैल्यू दो है वो रख दी मैंने, तो कितना आ रहा है टू टी, यही मैंने लिखा टू टी। तो यहां पर dc बाई डी टी का वैल्यू कितना आ रहा है, dc बाई डी टी का वैल्यू आ रहा है थर्टी माइनस फोर टी। ये देखो थर्टी टू टू जा फोर, तो फोर्टी। अब तो हमें dc बाई डी टी की वैल्यू निकली है अभी तक, तो हमें क्या करना है, dc बाई डी टी की वैल्यू t इक्वल्स टू जीरो पर चाहिए। तो इस पूरे फैक्टर में क्या लगाओ, इस पूरे फैक्टर में t इक्वल्स टू जीरो रख दो। कहाँ है t इक्वल्स टू जीरो, ये रहा। So dc by d t ठीक है, when t is equals to 0, यही तो वैल्यू चाहिए, विच इज इक्वल्स टू ये कितना हुआ 30 माइनस 0, तो आंसर कितना आ गया 30। तो ये आंसर बना। इसका मतलब इस पर्टिकुलर अगर रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन टाइम में ये रिलेशन है तो उसकी इनिशियल रेट कितनी होगी 30। आगे यूनिट क्या होगी, रेट। देखो ये रेट का यूनिट हमें कैलकुलेट करना है, मैं आपको यूनिट अभी बताऊंगा, बट इसका आंसर 30 मोलर पर सेकेंड, ठीक है, मोलर पर सेकेंड। क्यों? क्योंकि रेट क्या होता है जरा चेक करो। चलो यूनिट की भी बात कर लेते हैं। रेट होता क्या है, now look at it. Rate का मतलब होता है change in concentration with respect to change in time. Concentration किसमें लेते हो, मोलैरिटी के अंदर, तो इसलिए हमने क्या लिखा, मोलर। समय किसमें होता है, ज्यादातर समय आपको सेकंड में मिलेगा, ठीक है, यहां लिखा नहीं है तो आपको सेकंड लेना, अदरवाइज ये सेकंड में भी हो सकता है, मिनट में भी हो सकता है, डे में भी हो सकता है, आवर में भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। नहीं लिखा है तो आप सेकंड ले सकते हो। हर एक सेकंड में कितने मोल चेंज हो रहे हैं उसी को हम लोग रेट का यूनिट बोलते हैं। क्लियर हो गया सब लोगों को? सो फाइनली मोलर पर सेकंड, तो यहां पर आंसर कितना आ रहा है 30 मोलर पर सेकंड। तो अगला हमारा जो आर्टिकल है छोटा सा वो यही है कि यूनिट क्या होती है रेट की, बट फिर भी मैंने आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करी है, that is molar per second. Molar का मतलब मोलैरिटी के यूनिट को मोलर बोलते हैं, और मोलर को हम लोग मोल पर लीटर भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, मोल पर लीटर, और नीचे लिखा हुआ है सेकंड, तो ये यूनिट भी हो सकती है। सबको क्लियर हो गया? सो फाइनली यहां पर आंसर आ रहा है 30। अब पूरे आर्टिकल को बायो वालों को बोलता है स्पेशली, ये दो फॉर्मूले कैसे अप्लाई किए इसके ऊपर जरा ध्यान से उसको चेक कर लो, ठीक है। उसके बाद नहीं आता है तो आप मुझे बताओ, मैं अगले वीडियो में एक और एग्जांपल के थ्रू आपको समझा दूंगा। बाय द वे ये सीरियसली बहुत आसान है, सिर्फ एक बार आपको एफर्ट करने, आप खुद से अप्लाई करके देखो, आपका आंसर आ जाएगा। टिल देन फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लो। लास्ट टॉपिक लेते हैं, rate of unit of rate of reaction, ले लो फटाफट से। चलिए सो, चलिए गाइस अब हम बात करते हैं यूनिट ऑफ रेट। रेट का यूनिट क्या होता है? तो देखिए एक्चुअल में रेट का यूनिट भी दो तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, दैट डिपेंड्स ऑन फेज और मीडियम। देखिए अगर आपका फेज देखिए दो तरह से पॉसिबल है। अगर आपका जो केमिकल रिएक्शन हो रहा है वो एक्वस फेज में हो रहा है तो यूनिट अलग आएगा, और अगर वो गैस फेज में हो रहा है तो यूनिट अलग से काउंट करना है। सबको समझ में आ गया? तो ध्यान से इसको देखिए, एक्वस फेज में तो हमको कॉन्सेंट्रेशन लेना है, change in concentration with respect to time समझना है, और गैस के केस में प्रेशर भी ले सकते हो, change in pressure with respect to time, तो दोनों केस में आपको मिलेगा, लेकिन है बहुत आसान, जरा चेक करो। देखिए आप केस ले लो, केस फर्स्ट, केस फर्स्ट कौन सा, when phase of chemical reaction is aqueous. अगर एक्वस है तो आप रेट को कैसे लिखोगे? रेट का मतलब होगा चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, change in concentration with respect to time, यानी कि नीचे क्या लिखोगे, चेंज इन टाइम, सही है, चेंज इन टाइम। सबको क्लियर हो गया? जिसको आप लोग कैसे लिखते आए हो, delta C by delta T, ठीक है, या फिर इसको ऐसे भी लिखते आए हो कि अगर delta C by delta T में delta T tend to zero हो, मतलब टाइम इंटरवल जीरो हो, समझ में आ गया, टाइम जीरो नहीं है, टाइम इंटरवल जीरो है, इसको इंस्टेंटेनियस रेट बोलते हैं, इसको हम लोग डीसी बाई dt भी लिखते हैं। क्लियर हो गया? ये मैंने आपको पहले समझाया था। इस केस में रेट, अ, यूनिट क्या बनेगा, then in this case unit of rate, unit of rate that is very simple. जरा सोचो रेट क्या है, change in concentration with respect to change in time. Concentration का यूनिट क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन का यूनिट होता है क्या, मोलैरिटी लेता है अगर कॉन्सेंट्रेशन में कुछ भी नहीं दिया हो तो। जनरल वे में कॉन्सेंट्रेशन, वैसे तो कॉन्सेंट्रेशन की टर्म बहुत सारी होती है, molarity, molality, mole fraction, whatever, लेकिन अगर कुछ नहीं दिया हो और वैसे भी इस पुट, इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर हमको कॉन्सेंट्रेशन की यूनिट कौन सी लेनी है, मोलैरिटी। और मोलैरिटी का मतलब क्या होता है, मोलैरिटी का मतलब जरा चेक करें, मोलैरिटी को हम लोग कैपिटल एम से भी लिखते हैं और वो होता है मोल पर लीटर। तो जरा चेक करो यूनिट ऑफ रेट क्या बनेगा, ऊपर है कॉन्सेंट्रेशन जिसकी यूनिट होती है मोल पर लीटर, ठीक है, मोल पर लीटर। क्लियर है सब लोगों को? और नीचे दिया हुआ है टाइम। अब आपको टाइम किसी भी वे में दिया हो सकता है, मैं मान लो तो यहां पर सेकंड ले लेते हैं। क्लियर हो गया? सो फाइनली मैं आपको क्लियर कर देता हूं, टाइम तो किसी भी वे में दिया हो सकता है, आपको सेकंड हो सकता है, ठीक है, मिनट हो सकता है, आवर हो सकता है, डे हो सकता है, व्हाटएवर, जो भी आप समय जानते हो। तो unit of rate in the case of first, यानी कि फेज जब एक्वस हो तो उसकी यूनिट क्या बनेगी, मैं यहां लिख देता हूं, that is mole per litre को क्या बोलते हैं, मोलर, ठीक है, मोलर पर सेकेंड, ये यूनिट बनेगा। क्लियर हो गया? जनरल वे में अगर टाइम सेकंड में ले रहे हो तो सबको क्लियर है। सो ये तो हो गया यूनिट, ठीक है, किसका, रेट का, जब फेज क्या हो, एक्वस। लेकिन जब गैसियस फेज हो तब यूनिट क्या होगा, वेरी सिंपल, उस केस में प्रेशर लेंगे तो उस केस में देखो, अगर केस नंबर टू ले लो, केस नंबर टू जब आपका गैसियस फेज हो, गैसियस फेज हो, उस केस में देखिए रेट को कैसे लिखते हैं, देखिए गैसियस फेज में रेट को लिखते हैं that is change in pressure, change in pressure, ध्यान से रखिएगा, ध्यान से समझिएगा इसको, change in pressure of gas with respect to time, यानी कि नीचे क्या लिखोगे, चेंज इन टाइम, ठीक है, प्रेशर में चेंज टाइम के रिस्पेक्ट में कितना आ रहा है गैस फेज में, क्योंकि गैस में प्रेशर चेंज होता है और हमको सबको पता है कि PV equals to nRT के रिस्पेक्ट में हमको मालूम है अगर V को मैं नीचे ले जाऊं तो P equals to क्या होगा, N by V into R T, हाँ या ना, और N by V को ही क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन। तो इसको मैं लिख सकता हूं, इस केस को जरा ध्यान से इसको चेक करना, सो P equals to क्या लिख सकता हूं, CRT, हाँ या ना, अब हमें मालूम है कि pressure is directly proportional to concentration when temperature is constant. सबको क्लियर है? मतलब मैं गैस के केस में कॉन्सेंट्रेशन को प्रेशर के टर्म्स में भी लिख सकता हूं, लिख सकता हूं ना, तो इसीलिए केस नंबर टू बनाया गया है गैस फेज के लिए स्पेशली। वहां पर कॉन्सेंट्रेशन की जगह प्रेशर ऑफ गैस भी लिख सकते हो। क्लियर है? सो फाइनली अगर गैस कंज्यूम हुई तो प्रेशर कम हो जाएगा, यही मतलब निकलता है, कॉन्सेंट्रेशन के जैसा ही तो हुआ। इस केस में यूनिट क्या बनेगा? तो यूनिट बनेगा चेंज इन प्रेशर। प्रेशर का यूनिट हम लोग जनरली लेते हैं एटीएम, और टाइम का यूनिट हमने जनरली कैसा लिया, सेकंड, तो एटीएम पर सेकंड। तो ये हो गया गैस फेज में। तो आपको ध्यान रखना है, आपको किसी भी वे में रेट का यूनिट दे सकते हो वो। अगर गैस फेज है तो एटीएम पर सेकंड, और अगर एक्वस फेज है तो वो यूनिट क्या हो सकता है, मोलर पर सेकंड। तो ये हो गया आपका यूनिट ऑफ रेट। सबको क्लियर हो गया? तो यहां पर हमने आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक किए हैं। मैं आपसे सबसे फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, एक एटीट्यूड बना के रखो कि हमें वीडियो में जो भी सिखाया जा रहा है उसको बहुत ध्यान से फोकस करके लिखना है, और साथ ही साथ एक बार अगर समझ में नहीं आया तो दूसरी बार जरूर देखिए, उसे छोड़े नहीं। आप लोग याद रखिए, जिंदगी में एक चीज बहुत आसान है, दैट इज क्विट करना। जो लोग क्विटर्स होते हैं ना, जो लोग छोड़ देते हैं, वो लोग लूजर होते हैं। एंड मुझे बिलीव है कि आप लोग लूजर नहीं हो, क्योंकि आप लोगों के पास कोचिंग भरने के, कोचिंग पर जाने के पैसे नहीं है, फिर भी आप यहां पर पूरे एफर्ट लगा के बैठे हो और ये वीडियो देख रहे हो, तो इसका मतलब ये हो गया आप लूजर नहीं हो, आप हार नहीं मानने वाले, आप चाहते हो कि आपका सिलेक्शन हो। तो इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूं, जो भी सिखाया जा रहा है उसको कॉपी में लिखने के बाद एक बार वीडियो को और, और देखें, सबको समझ में आ गया, जिससे ज्यादा समझ में आता है। सो, आज के लिए इतना ही। आप लोग याद रखिएगा, होमवर्क डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जिसको भी साथ साथ आपको कंप्लीट करना है। और इस वीडियो में ये तीसरा लेक्चर है, याद रखिएगा, ये जो आपके पास अभी चैप्टर शुरू हुआ है उसका ये तीसरा लेक्चर है। आपको अपनी हिम्मत बना के पूरे लेक्चर खत्म करने हैं। मजे की बात यह कि Chemical Kinetics जो है वो ज्यादा बड़ा नहीं है, जैसे कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री था, वहां पर तो कितने लेक्चर लिए अपने, थर्टी प्लस लेक्चर वहां खत्म किए हैं। यहां पर इतने लेक्चर नहीं होने वाले, छोटा चैप्टर है, लेकिन ये एक न्यूमेरिकल टाइप का लेक्चर चैप्टर है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है, बायो वालों को स्पेशली छोटे छोटे फॉर्मूले जो मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूं, तो उसको अगर आप ढंग से लिख लोगे तो आपका एक कवर हो जाएगा। So till then guys, thank you so much for watching. आप लोग ध्यान रखिएगा आपको क्या करना है, ये वीडियो को एक बार और देखना है, क्योंकि यहां से आपकी समझ बनेगी, होमवर्क करना है और इन वीडियोस को उनको शेयर करना है जो कि कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। We have to change the education system. आपको अगर चेंज करना है तो आपको सबसे पहले खुद को चेंज होना पड़ा, पड़ेगा। मतलब do work hard, do work hard, share these video to the needy students. Thank you so much guys. याद रखिएगा, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए और लाइक का बटन जरूर दबाएं अगर आपने कुछ भी सीखा है तो। Thank you so much, thanks a lot.